डियर स्टूडेंट्स, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, आप लोग स्क्रीन पे जो देख रहे हैं ये इस दुनिया का सबसे बड़ा पर्वत है, पहाड़ है और इसे हिमालय के नाम से जानते हैं। और हमारे देश का ये रक्षक के रूप में काम करता है और बहुत सारी विशेषताएं हैं इसमें। शिव, शिव जी का ये निवास स्थान है। लोग कहते हैं कि शिव जी यहीं पे रहते हैं। तो बच्चों, आज हम लोग इस पर्वत के बारे में पढ़ेंगे। आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। जी हाँ बच्चों, ये Class 3 का हिंदी बुक है और चैप्टर 8 है और चैप्टर का नाम है हिमालय। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। महाभारत में कहानी आती है कि पांचों पांडव युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव बुढ़ापे में हिमालय पर्वत पर चले गए थे। महाभारत की कहानी आप लोगों ने सुनी होगी। जब उसमें पांचों पांडवों का जीवन काल पूर्ण हो जाता है, वे बूढ़ा हो जाते हैं और द्वापर युग की समाप्ति हो जाती है, तो उन लोगों को स्वर्ग जाने के लिए कहा जाता है। तो उन लोग सभी भाई बारी बारी से बर्फ़ पर चलते चलते मर जाते हैं। तो उन लोग स्वर्ग की ओर जाने लगते हैं और हिमालय के रास्ते से होते हुए स्वर्ग वो जाते हैं, जिसमें कि हिमालय पे चलते हैं तो वहाँ सिर्फ बर्फ़ ही रहता है। तो बर्फ़ पे चलते चलते एक एक करके सभी की मृत्यु हो जाती है। केवल युधिष्ठिर बच गए और सिर्फ और सिर्फ युधिष्ठिर बचे और वो स्वर्ग जाने में सफल हुए। उनके साथ एक कुत्ता था, वे दूर दूर चलते बढ़ते चले गए थे। यह विराट पर्वत देवताओं का निवास समझा जाता है। तो उनके साथ एक कुत्ता था जो उनके साथ जाने में वो भी सफल हुआ था और यह पर्वत जो है देवताओं का निवास स्थान समझा जाता है। कैलाश पर शिव जी का वास माना जाता है। जैसा कि मैंने बतलाया, वहाँ पे शिव भगवान रहते हैं, उनका निवास है। पार्वती जी तो पर्वत की ही पुत्री है, मतलब पर्वत के राजा की पुत्री है। बद्रिका आश्रम में बद्री नारायण का मंदिर है। बद्री नारायण में विष्णु है, तो बद्री नारायण बद्रीनाथ बोला जाता है। तो वहाँ पे विष्णु भगवान का निवास स्थान है। वहाँ पे दो निवास स्थान बोला जाता है, बद्रीनाथ और केदारनाथ। तो वहाँ पे लोग जो है तीर्थ यात्रा में घूमने के लिए जाते हैं, वो तीर्थ स्थल माना जाता है। इस प्रकार हिमालय पहाड़ देवताओं का निवास स्थान है। इसलिए संस्कृत भाषा के महाकवि कालिदास ने इसे देवतात्मा हिमालय कहा है, जो उत्तर में पहरेदार के समान खड़ा है। ऐसा माना जाता है कि बहुत समय से हमारे देश के रक्षक के रूप में हिमालय पर्वत खड़ा है, हमारे देश की रक्षा करता है। भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत भारत माँ के शीश पर चांदी के मुकुट के समान लगता है। वहाँ पे जो बर्फ़ जमी हुई है, ऐसा लगता है कि भारत माँ के शीश पर जो है वो मुकुट चमक रहा है। किसी कवि का कहना है कि यह पर्वत भारत का ऊंचा मस्तक है, इसके बिना भारत देश का रूप ही खड़ा नहीं होगा। यह पर्वत वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है, इसलिए इसे हिमालय या हिमाचल कहते हैं, यानी बर्फ का घर या बर्फ का पहाड़ सही नाम है। यह बतला रहा है कि हिंदुस्तान का जो बनावट है, हिंदुस्तान का जो कंस्ट्रक्शन है, उसमें अगर यह पर्वत ना हो तो हिंदुस्तान का चित्र ही नहीं बनता। इसके बगैर हिंदुस्तान हो ही नहीं सकता। तो यह पर्वत सालों भर बर्फ़ से ढका रहता है, जिसके वजह से इसका नाम हिमालय दिया गया है। इसका मतलब होता है बर्फ़ का घर। हिमालय का अर्थ है बर्फ़ का घर। इस पर्वतमाला का फैलाव पश्चिम में कश्मीर से लेकर पूर्व में अरुणाचल असम तक है।
तो ये बहुत बड़ा पहाड़ है, विश्व का सबसे बड़ा पहाड़ है। तो ये बहुत दूर तक फैला हुआ है। पश्चिम में कश्मीर, कश्मीर से लेकर पूर्व में अरुणाचल, असम तक। अरुणाचल प्रदेश एक स्टेट है वहाँ, और असम जो है वो भी एक स्टेट है, वहाँ तक फैला हुआ है। देख रहे हैं ये पर्वत आप लोग, ये बहुत बड़ी पर्वत है। हम लोग इसको हमारी सोच से भी बहुत बड़ी है। इस चैप्टर में इसी पर्वत के बारे में ज़्यादातर बातें बतलाई गई है। लंबाई 2500 किलोमीटर, चौड़ाई कहीं 200 किलोमीटर, कहीं 300 और कहीं 400 है। अब इतना लंबा है कि इसको हम लोग गाड़ी से भी अगर तय करते हैं तो फिर मुश्किल है, ये बहुत समय लगेगा। इसकी तीन श्रेणियां हैं। सबसे ऊपर और सबसे ऊंचा हिमालय का सबसे ऊपरी भाग है। इसमें तीन भाग में ये बटा हुआ है, जो सबसे ऊपर हो गया और एक बीच का और एक सबसे निचला हो गया। तो सबसे ऊपरी भाग जो है उसको, इसे बृहत हिमालय कहते हैं, उसको बृहत हिमालय मतलब सबसे ऊंचा हिमालय। इस पर्वतमाला की यह पहली श्रेणी है, इस पर्वतमाला की यह पहली श्रेणी है। इसे महाहिमवंत भी कहते हैं। महाहिमवंत का अर्थ हो गया कि जहाँ पे हमेशा बर्फ हो। इसी पर्वत श्रेणी में संसार की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट या सागर माथा स्थित है, जो नेपाल में है। तो हिमवंत जो जगह है वहाँ पे इस दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, जिसे माउंट एवरेस्ट के नाम से जानते हैं, तो माउंट एवरेस्ट जो है इंग्लिश में बोला जाता है, लेकिन उसी को सागर माथा हिंदी में बोला जाता है। तो बहुत स्टूडेंट जो है इस, इसके हिंदी नाम को नहीं जान पाते हैं या समझ नहीं पाते हैं। तो ये एवरेस्ट का हिंदी नाम हो गया सागर माथा, यह नेपाल में है। इसकी ऊंचाई 8848 मीटर मतलब 8848 मीटर है। तेनसिंह ने इस ऊंची चोटी पर चढ़ने का सफल प्रयत्न किया था। तेनसिंह इस चोटी पे सबसे पहले चढ़ा था। इसी श्रेणी में नंदा देवी, त्रिशूली और गौरी शंकर आदि ऊंचे शिखर हैं। तो इसमें और भी चोटियां हैं जो यहाँ पे नाम दिया हुआ है, नंदा देवी, त्रिशूली और गौरी शंकर। बद्रीनाथ और केदारनाथ भी इसी श्रेणी में हैं। बद्रीनाथ और केदारनाथ जो तीर्थ स्थान है तो इसी श्रेणी में ये मिलते हैं। शिव जी का कैलाश तो सबसे उत्तर में है, वह तिब्बत में माना जाता है, पर हमारे लिए तो सबसे बड़ा तीर्थ है। अब शिव जी का कैलाश जो है वो सबसे उत्तर में है और वह तिब्बत एक देश है उसमें माना जाता है, और तिब्बत आज के समय में चीन के कब्जे में है। उसके पास ही मानसरोवर नामक झील है। इसी मानसरोवर में कमल के फूल खिलते हैं और राजहंस मंडराते हैं। और वहाँ पे एक झील है जिसका नाम है मानसरोवर, और वहाँ पे कमल खिलते हैं और बहुत सारे हंस रहते हैं। सन उन्नीस सौ बासठ, नाइनटीन सिक्सटी टू में चीन के आक्रमण के कारण कैलाश और मानसरोवर पर चीन का ही अधिकार है, पर इन पर हमारे हृदय का अधिकार है। आज चीन उस पर कब्जा कर चुका है। 1962 के बाद जो हमला हुआ था, इसके बारे में आप लोग नहीं जानते होंगे, आप लोग हिस्ट्री में इसको पढ़ेंगे, वहाँ पे मिलेगा आप लोगों को। तो वो कब्जा कर चुका है, लेकिन उस पर हमारे हृदय का कब्जा है, हृदय का अधिकार है।
उस वो जो है उसका वैल्यू हम समझ सकते हैं, एक हिंदुस्तानी समझ सकता है, कोई चीनी या कोई दूसरे देश का व्यक्ति उसको नहीं समझ सकता है कि वहाँ क्या है। इसी बृहत हिमालय से गंगा, यमुना, कोसी, ब्रह्मपुत्र आदि नदियाँ निकलती हैं। गंगा से कई सारी नदियाँ निकलती हैं, जिसमें से गंगा, यमुना, कोसी, ब्रह्मपुत्र ये सब है, और उत्तर भारत को अपने अमृत जल से सींच कर उपजाऊ बनाती है। इन नदियों के तट पर ही भारत की सभ्यता का विकास हुआ है। इन नदियों से जो जल निकलती है उससे ये बहुत बड़ा एक प्लेन बनाता है, मैदान बनाता है, जिससे जो उसमें मिट्टी जो होता है उसका बहुत ही उपजाऊ होता है। इसीलिए बतलाया जा रहा है कि इन नदियों के तट पर या इसके आसपास सभ्यता का विकास हुआ, मतलब लोग एक अच्छी ज़िंदगी कैसे जिया जाता है इसके बारे में सीख सके। हिमालय के तपोवन में ही हमारे धर्म का विकास हुआ है। भारत माँ का यह मुकुट हमारा गौरव है। हिमालय के तपोवन में, हिमालय में बहुत सारा वन है, जंगल है, तो ज़्यादातर उस समय बड़े-बड़े ऋषि जो है हिमालय में ही तप किया करते थे। आज भी बहुत सारे ऋषि मुनि लोग हैं जो आज भी हिमालय में तप करते हैं। तो हिमालय को हमारे भारत का मुकुट समझा जाता है और हमारे देश का शान समझा जाता है। इस पर्वत की दूसरी श्रेणी को मध्य हिमालय कहा जाता है। इस भाग में अनेक नदी घाटियाँ और हिम घाटियाँ हैं। अब ये दूसरी श्रेणी के बारे में बतला रहा है, पार्ट टू के बारे में, मतलब हिमालय से और थोड़ा सा मिडिल एरिया में, बीच वाले एरिया में बतला रहा है। और यहाँ पे बहुत सारी घाटियाँ हैं, नदियाँ हैं और हिम घाटियाँ हैं जो बर्फ़ से ढके हुए रहते हैं। घने वन, शैलवास या शैलनगर और घाटियाँ हैं। पश्चिम में कश्मीर की घाटी है जिसे पृथ्वी का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ पे बहुत ही घने वन हैं, बहुत बड़े-बड़े जंगल हैं और बहुत बड़ी-बड़ी घाटियाँ हैं। और पश्चिम में कश्मीर की घाटी है जिसे पृथ्वी का स्वर्ग कहा जाता है। वैसे भी कश्मीर को हम लोग हिंदुस्तान का स्वर्ग कहते हैं और ये हिंदुस्तान का ही स्वर्ग नहीं, ये पूरे पृथ्वी का स्वर्ग है। काठमांडू तो नेपाल की राजधानी है, नेपाल की राजधानी काठमांडू है। आप लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये एक जीके का क्वेश्चन है। बड़ा सुंदर नगर है। कुल्लू और कांगड़ा की घाटियाँ भी बड़ी मनोरम हैं। अब यहाँ पे कुल्लू और कांगड़ा ये जो है ये हिल स्टेशन है और यहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं, इसलिए ये बहुत ही मनोरम है, मतलब इसका दृश्य लुभावना है। इसी श्रेणी में शिमला, मसूरी, नैनीताल और दार्जिलिंग नामक प्रसिद्ध शैलवास या शैलनगर, मतलब हिल स्टेशन है। शैलवास या शैलनगर हिल स्टेशन को बतलाया जा रहा है। तो शिमला, मसूरी, नैनीताल ये सब नाम तो आप लोग सुने ही होंगे। तो ये सब हिमाचल प्रदेश में आता है और कुछ जो है आपका उत्तर प्रदेश में आता है, ये उत्तराखंड में, और दार्जिलिंग ये पश्चिम बंगाल में आता है, जहाँ लोग ग्रीष्म ऋतु में जाकर विश्राम करते हैं। विश्राम करते हैं मतलब छुट्टी मनाने के लिए जाते हैं और वहाँ का जो है प्राकृतिक सौंदर्य को, प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेते हैं। इसके नीचे बाहरी हिमालय या शिवालिक की श्रेणी है। तो बाहरी हिमालय शिवालिक की श्रेणी, ये थर्ड श्रेणी जो है, थर्ड पार्ट जो है वो बतला रहा है शिवालिक की श्रेणी। हिमालय पर्वतमाला की नवीन अवस्था में है। इस भाग में कंकड़ और मिट्टी से बने कई ऊंचे मैदान हैं जो दून कहलाते हैं।
तो यहाँ पे ऊंचे ऊंचे मैदान जैसे बने हुए हैं और ये मिट्टी से बने हुए हैं, क्योंकि हिमालय से वो पर्वत से जो थोड़ा दूर हैं इसीलिए, लेकिन फिर भी ये पर्वत के एरिया में आते हैं जो दून कहलाते हैं। देहरादून और हरिद्वार ऐसे ही ऊंचे मैदान पर बसे हैं, तो इसीलिए इसका नाम देहरादून दिया गया है। और हरिद्वार जहाँ पे लोग जाते हैं तीर्थ करने के लिए, इसकी तलहटी तराई कहलाती है, मतलब सबसे निचला भाग जो इसका तल जिसे कहते हैं, तो वो भाग तराई कहलाती है। हरिद्वार में ही गंगा समतल पर आ जाती है। हरिद्वार में मतलब वो इसके पहले जो है वो ऊंचे पर्वतों पे चलती रहती है, गंगा जो है ऊंचे पर्वतों पे गिरती रहती है और हरिद्वार में आने के बाद वो समतल मैदान में आ जाती है। यहाँ हर की पैड़ी है। हर की पैड़ी का अर्थ है, हर मतलब हरि मतलब नारायण विष्णु भगवान, और पैड़ी मतलब हो गया उनके पैरों के निशान, चरण के निशान। तो यहाँ पे विष्णु भगवान के चरण का छाप है, उसका निशान है। यहाँ कुंभ का मेला लगता है और हमारे देश में कुंभ का मेला कई जगह लगता है, तो उसमें से एक जगह यहाँ भी हरिद्वार में भी लगता है। इसलिए हरिद्वार हमारा तीर्थ स्थान है, इसीलिए हरिद्वार को हम लोग तीर्थ स्थान मानते हैं। इस प्रकार संपूर्ण हिमालय देवतात्मा के रूप में धर्म, साधना, दर्शन और काव्य का आधार है। इस प्रकार से हम लोग पाते हैं कि हमारा जो हिमालय पर्वत है वो धर्म, साधना और धर्म से जुड़े हुए कई दर्शन काव्य का आधार है और ये देवताओं के स्थान है, इसीलिए हिमालय को देवतात्मा के रूप में मानते हैं। हमारा उन्नत शीर्ष है और हम अपने गर्व के रूप में, अपनी शान के रूप में हम इसे मानते हैं। हमारा रक्षक है, हमारी समृद्धि, कृषि एवं व्यापार की आधारशिला है। हमारा ये रक्षक है, हमारे रक्षक के रूप में ये काम करता है। इसके अलावा समृद्धि कृषि कहने का मतलब है कि इसी से हमारा देश भरा पूरा रहता है। इसके नदियों से निकलने वाली, इसके नदियों से जो बनाई गई प्लेन है, इसके वजह से हमारे देश में कृषि का आधार बना हुआ है और उसी कृषि से बाकी सारी चीज़ें चलती है। इसीलिए यह हिमालय हमारे देश का आधारशिला है, योगियों और साधुओं का साधना क्षेत्र है। कैलाशवासी शंकर ही मानो संदेश दे रहे हैं। यहाँ पे साधु लोग, योगी लोग वहाँ पे अपनी साधना करते हैं और ऐसा लगता है जैसे कैलाशवासी शंकर, शंकर भगवान जो है ये संदेश दे रहे हैं कि ये पोयम के रूप में, इस पोयम को आप लोग पहले पढ़े होंगे। खड़ा हिमालय बता रहा है, डरो ना आंधी पानी में, डटे रहो सब अपने पथ पर कठिनाई तूफानों में। तो ये पोयम और लंबा है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे बतलाया गया है। हिमालय के बारे में बहुत सारी कविताएं, बहुत सारे कवियों ने लिखा है और यह बिल्कुल साबित होता है कि हिमालय हमारे देश का शान है, हमारे देश का रक्षक है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें। क्वेश्चन नंबर वन में पढ़ें और समझें। यहाँ पे दिया हुआ है, शब्दार्थ दिया हुआ है, इसको पढ़ना है और याद कर लेना है। क्वेश्चन नंबर टू में वचन दिया हुआ है, एक वचन बहुवचन जो हम लोग पढ़ते हैं। नदियाँ निकलती है, बहुवचन है क्योंकि एक से अधिक नदियाँ निकलती है। इस प्रकार से हमको इसको पढ़ के समझना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है और काफ़ी सारा क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, टेन क्वेश्चन दिया हुआ है, टेन से भी ज़्यादा दिया हुआ है। यहाँ पे ये 11 क्वेश्चन दिया हुआ है। इसके अलावा अपने से कुछ बनाने के लिए कहा गया है 4 5 में। तो आइए मैं आप लोगों को इसके क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 8 का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। पांचों पांडवों के नाम बताएं। पांचों पांडवों के नाम हैं युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। वे बुढ़ापे में कहाँ गए? वे बुढ़ापे में हिमालय पर्वत पर चले गए। कालिदास ने हिमालय को क्या कहा है? कालिदास ने हिमालय को देवतात्मा हिमालय कहा है। हिमालय शब्द का क्या अर्थ है? हिमालय शब्द का अर्थ है बर्फ का घर। हिमालय भारत की किस दिशा में है? हिमालय भारत के उत्तर दिशा में है। यह देखने में कैसा लगता है? हिमालय पर्वत भारत माँ के शीश पर चांदी के मुकुट के समान लगता है। इसका फैलाव कहाँ से कहाँ तक है? इसका फैलाव पश्चिम में कश्मीर से लेकर पूर्व में अरुणाचल असम तक है। इसकी कितनी श्रेणियाँ हैं? इसकी 3 श्रेणियाँ हैं, बृहत हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक श्रेणियाँ। सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? सबसे ऊंची चोटी का नाम माउंट एवरेस्ट है। इस पर किसने चढ़ने की कोशिश की थी? इस ऊंची चोटी पर तेनसिंह ने चढ़ने का सफल प्रयास किया था। शंकर जी का निवास कहाँ है? शंकर जी का निवास कैलाश पर्वत पर है। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।